नमस्कार मैं हूँ आपके साथ बर्का शर्मा मेरे साथ है मेरे सयोगी राज़त बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं किसान आंदोलन से जोड़ी हो ये बड़ी खबर है दिली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल ने सेंगू बॉडर का दोरा किया है केजरिवाल ने इस दोरान मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा और ये बड़ा अरोप लगाया कि लगातार केंदर की ओर से दिली सरकार पर दवाव बनाया गया था दिली के स्टेडियम जेलों के लिए देने का दवाव बनाया गया था ये कहना है अरविंद केजरिवाल का मुसीवत में किसान सब को साथ आना चाहिए केजरिवाल का केजरिवाल ने भारंद फंद का भी समर्थन किया है किसानों के लिए की गए इंतिजामों का जाइजा लिया है खुद अर्विल केजरिवाल और उनके साथ तमाम मंत्री और विधायक सिंगू बॉर्डर गए थे हम किसानों की सभी मांगों का समर्थन करते हैं किसानों का मुद्दा और किसानों का जो संखर्ष है वो बिल्कुल जायज है शुरू से हम पूरी तरह से मेरी सरकार और हमारी पार्टी किसानों के संखर्ष में साथ रहे हैं आपको याद होगा कि शुरू शुरू में जब किसान बॉर्डर पे आए थे तो गेंद्र सरकार ने दिल्ली पुलिस ने हमसे दिल्ली के नौ स्टेडियम जेल बनाने के लिए उन्होंने पर्मिशन मांगी तो उस टाइम मेरे उपर बहुत दबाव डाला गया चारों तरफ से कई फोन आये खुब दबाव बनाया गया कि किसी तरह से हम पर्मिशन दे दें उनका पूरा प्लान था कि किसानों को दिल्ली आने देंगे और फिर उनको वहां से पकड़के उनको स्टेडियम में डाल देंगे और स्टेडियम में पड़े रहेंगे लेकिन हम उनकी बात नहीं सुनी उनको पर्मिशन नहीं दी और मैं समझता हूं इससे अंदोलन को मदद मिली उसके बाद से लगातार हमारी पूरी सरकार हमारे MLA हमारे पार्टी के कारेकरता हमारे मंतरी गन मैं खुद हम लोग एक सेवादार की तरह किसानों की सेवा करने में लगे हु किसानों की सेवा करने के लिए किसान 24 गंटे मेहnąत करके खोन पसीना बहाके अउगाता हमारे लिए हमारी सेवा करता है। विवस्ता देखी, किचन भी देखी, एम्बूलेंस भी देखी, आम आदमी पार्टी कल जो किसानों ने आठ तारिक को भारत बंद का अहवान किया है, आम आदमी पार्टी पूरी तरह से उसका समर्थन करती है, और सारे कारेकरता हमारे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, जो किसानों की सेवा का जो काम सरकार की और से किया रहा है। उसका रilikषन करने हैं आज मुछने टार्टिक पहले सोचते ही पाइब सेवाइं कि अवह तो बहुत खोश है बता रहें कि जी वह देश के लिए बैठे हैं बखें कि हम बहुत अच्छे से बैठें को दिकता रहें एक साइब कई पार्टी सब्सक्राइब अरुन केजरिवाल ने एक बड़ा आरोप लगा है कि इन सरकार पर कहा है कि उन पर दबाओ था कि कैसे स्टेडियम और बुरारी ग्राउंड को जेल में तब्दील किया जाए सियासत और भी होगी परकाइस पर लेकिन इस वक्त की एक और बड़ी खबर आ रही है किसानों के प्रदेशन की वेसे डी एंडी पर फीशन जाम लग गया है नोडा से दिली आने वाले सभी रास्तों पर लंबा जाम लगा है तीन किलोमेटर तक लगी है गाडियों की कतार अब आपके सामने डी एंडी पर ये लंबा जाम यहाँ पर लग गया है, परिशानी का सबब लगातारी आंदोलन, अब हम आदमी के लिए जरूर यहाँ पर बन गया है, तमाम वो लोग जो यहाँ पर दिल्ली में दाखिल हो रहे हैं, जो सड़के हैं डी एंडी की वो पूरी लगातार जारी है, सियासत यहां पर जारी है, अर्विंद केजरिवाल पहुचते हैं, मुलाकात यहां पर करते हैं, और इसी बीच यह दूसरी तस्वीर है, डी एंडी पर जो भीशन जाम लगा है, उससे लोगों को खासी परेशानी। क्या कर रही है कि NCR में जो लोग ट्रेवल करते हैं, जॉब्स के लिए, बिजनस के लिए, अपने काम के लिए, खासा परेशान होंगे आज लोग। क्या कल क्योंकि भारत बंब्न है, और भारत बंब्न की जहां बात है, तो किसान यहां पर मौझूद हैं, और वो उसकी तैयारी लगातार कर रहे हैं, वारता लगातार उनकी आपस में चल रही है, वो सीदे पूछ लेते हैं, देखिए दिल्ली जाम है लगबक काई जगों स आपका आठ दिसंबर भारत बंद है क्या तयारी चल रही है और भी तमाम रास्ते जो है बंद होंगे ऐसा कहा जा रहा है ऐसा है गामों में पूरे गाउं गाउं घर गर गली गली तक यह अंदोलन पहुंच चुका है और पूरा चक्का जाम होगा पूरा ही वे जो जितनी भी सढ़के हैं हर गाउं के आदमी को अपने बार जो भी सढ़क है उस पर बैकना इस समय आप बैठे हैं आप डी एंडी के आसपास की बात करें तो कहां-कहां और आप लोगों की बात हो रही है संगठन भी जोट रहे हैं यहां तो बोर्डरों पे तो रहेगा यहीं लेकिन य जाट साइड में हाईवे नेस्टनल हाईवे वगरा हैं उनने पर सब जंगे होगा हर गाउं के सामने होगा तो हर गाउं के आजपास की सडको को भी जाम किया जाएगा और दूसी जगों से भी इनकी बात चल रही है कई संगठनों ने इसी बीच देखे यहां पर जद दिन त परिशानी हो रही है उसकी बने रही है अब हमारे साथ पुलकित भी इस बग जोड़ गए है ठीकरी बॉर्डर से उनका रुक करते हैं पुलकित वहां की तस्विरे क्या कह रही है किस तरह की तैयारी किसान वहां पर करके बैठे हैं देखे तस्विरे आप देख लिए पहले तो फोर्स की तस्विरे देख लिए किस तरीके से फोर्स ने पूरी तरीके से बैरिकेटिंग के साथ मोर्चा समाल रखा है दूसी तरफ है आपको किसानों की चोटे-चोटे पंडाल नज़र आजाएंगे ठीकी बॉर्डर का और कोशिश यही है कि किसी भी तरीके से सरकार से अपनी मांगे मनवाई जाए यही वजह है कि आपको सामने का पूरा हाईवे यह बंद नज़र आएगा और लगातार किसान की तरफ से यहां से यह मैसेज दिया जा रहा है कि जब तक सरकार उनकी मांगे नहीं मानेगी वो इस इलाके को खाली नहीं करेंगे दूसी बात यह है कि इन पर नज़र रखने के लिए जहां जो फोर्स है वो लगाता ड्रोन का साहरा ले रही है ताकि पीछे तक की तस्वी क्या है अगर मैं आपको दूसी तरफ दिखाऊं तो बड़े बड़े पत्थरों के साथ इस हाइवे को पूरी तरीके से आगे तक के लिए बंद रखा गया है यहां से अगर मैं एक किलोमीटर आगे तक की बात करूं तो इसी तरीके के पत्थर रास्ते में टेक्टर ट्रॉ में दिखाई आपने दिखाया कैसे वहाँ पर बैरिगेट्स बनाया जा रहा है सुरक्षा के इंतिजाम किये जा रहा है एक सवाल आप से पूछना है क्योंकि आप दिल्ली सरकार भी कवर करते हैं हमने सुबह देखा कि अर्विंद के जिवाल अपनी कैबिनेट के साथ देखें अर्विंद के जिवा ये भली भाती जानते हैं कि पंजाब में उनकी पार्टी मुख्य विपक्सी दल है और पंजाब का किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठा हुआ है अगर यहां से संदेश गलत गया तो इसका सीधा नुकसान पंजाब के अंदर होता है हलाकि आमाद्वी पार्टी की तरफ से जब ये बिल पास हो रहा था संसत में तभी एससाफ कर दिया गया था कि पार्टी आमाद्वी पार्टी उसके विरोध में है यही वजह है कि संजे सिंग पूरी रात पर्लेमेंट में इसका विरोध करने के लिए बैठे भी थे आमाद्वी पार्टी संदेश बुलकुल साफ रखना चाहती है इस बिल को लेकर कि वो इस बिल के विरोध में है और किसान इससे नाराज है उनके साथ में खड़ी हुई है एक एम बात यह हो जाती है कि जितना भी बॉर्डर पर अगर हम देखें चाहे वो सिंदू पंजाब के किसा नजर आते हैं और पंजाब आमाद्वी पार्टी के लिए बहुत महत्पूर है दिल्ली के बाद में इसलिए वो किसी भी कीमत पर पीछे नहीं दिखना चाहते है इसलिए आमाद्वी पार्टी के तमाम नेता सियासी माइने कितने जादा महत्पूर हमाद् पार्टी की आतिशि मार लीना उन्होंने के अंडर पर गंबीर आरोप लगा हैं वो हम अपने दर्शु को सुनाते हैं क्या कुछ उनकी ओर से का गया है बिदायक हैं आपके जीवाल साब यहां पाई तो में वेवस्ताई देखें लेकिन किसान पूछ रहे हैं कि आखिर अब तक कहा थे आप लोग देखिया हम तो जिस दिन से किसान अंदोलन शुरू हुआ है किसानों के साथ खड़े हैं हम लोग जब से किसान यहां पे आए हैं जिस प्रकार की मदद कर सकते हैं जिस प्रकार की सेवा कर सकते हैं उसके लिए यहां पे मौझूद हैं आप जहां पे खड़े हैं वहां पे एक लंगर के खाने की वेवस्ता है रोज आकर केले बंटे जा रहे हैं, पानी का इंतिजाम किया गया है, टॉइलेट्स का इंतिजाम किया गया है तो इसलिए हम पहले दिन से ही किसानों के साथ खड़े हैं, कि उन्हें किसी भी प्रकार किसा मर्थन किया वज़ चिकता हूँ केजीवाल सामने दिन सरकार केक तरब से, क्या这गने के लिए कहा जा रहा था दिजिए कि एंद्री सरकार की तरह तरह बहुत स्पच्ट द आफा द आए कि जो आज बॉर्डर पे सारे किसान बैटे हैं, चाहे गाजीपूर बॉर्डर हो, चाहे संगू बॉर्डर हो, चाहे टिक्री बॉर्डर हो, किसानों को यहां ना बैठने दिया जाए. दबाव कुन बना रहा था दबाव कौन बना रहा था कौन दबाव दे रहा था देखिए प्रेशर तो केंदर सरकार से या रहा था कि दिल्ली सरकार किसानों के लिए उपन जेल बना दे देखिए चाहे मंतरी हों चाहे अधिकारी हों आपको भी पता है कि दबाव कहां से आता है और उस दबाव वह दबाव यह चाहता था कि किसान AH को यहां पर प्रोटेस्ट ना करनी आद करनें दिया जाए बहुत चाहता था कि किसानों को ओपन जेल में बंद कर दिया जा idea कि किमि आम आदमी पार्टी और अधिली देखिये सिर्फ बुराडी की बात नहीं थी, दिल्ली में आठ नौ ग्राउंड्स या स्टेडियम्स को जेल, ओपन जेल बनाने की बात हो रही थी, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, अर्विन केजरिवाल जी ने साफ मना कर दिया, कि हम किसानों के लिए जेल बनाने की प और ये राजनेतिक बात नहीं है, मैं तो मानती हूं कि देश के हर इनसान की जिम्मेदारी बनती है, कि जब आज किसान परेशान है तो उसके साथ हमें खड़ा होना चाहिए और इसी बीच देखे हमारे सायोगी अलग-अलग जगाओं से बने हुएं, यह जो आरोप अमादी पार्टी के ओर से लगाया गया, यह अपने आप में बहुत महत पूर्ण हो जाता है, चुला बॉड़र पर इस वक्त हमारे सायोगी ललत मोहन मौन मौजूद है, उनका देकि जिस तरीके से दिल्ली के जो राष्थिप बंद्र है, अगर यह कहा जाए कि दिल्ली पुलिस जारा जो वेरिकेटिंग की गई है, चाहिए को गाजियावाद की तरफ से हो, चाहिए मैं नोड़ा की तरफ से हो, तो दवाब जो बना है ट्रेफिक का, वो डी एंडी प पर जो चेकिंग चल रही है, उससे जो है ट्रेफिक पे काफी दवाब है, और दो से चार फिलो मीटर की जो है, जो यह जान की इस्तिती बनी है, वो कहीं ना कहीं, जब यह बेरिकेटिंग लगाए गए उसकी चेकिंग की कारएं नहीं बनी है, और चिला पे इस तरह मैं मैं और नौ तारिक है, जो परसो का दिन है, वो किशान के लिए बहुत एहम दो दिन है, कल किशानों का सक्ति पज़सन है, उससे इस्तिती नौ तारिक की क्या बनेगी, ये भी तैह होगा, और तमाम जो राजनेतिक डल है, जिन्हों ने समर्थन दिया है, उसके बाद जो चक्क जाम की स्थिती होगी, जब आभी के आलम, बिल्कुल ये चक्का जाम की स्थिती, कल क्या देखने को मिलेगी, इस बात को लेकर सवाल है, क्योंकि आज ही एक तरफ से जो ट्वेलर है, वो देखने को मिल रहा है, अलग अलग सड़कों पर, सभी आप लोग हमारे साथ बने र इनी छे तस्वीरों के जड़ी आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि भारत में अंदोरन कैसे तेज हो रहा है, कल भारत बन की तयारिया कैसी है, कौन-कौन से राजनेतिक दल हैं जो सापते आएं और किसान क्या कर रहा है